नमस्कार दोस्तों मैं आप सभी का चीर परिची दोस्तों पस्तित हूँ दोस्तों आप सभी की सेवा में कुछ एक महत्तो पूर्ण जयानकारियों को ले करके जहां दोस्तों सुंदर्य निखारने के लिए प्याज का प्रियोग करें प्याज और शधिय गुनों से भरपूर होता है दोस्तों ये सिहत के साथ-साथ सुंदर्य के लिए भी लावकारी होता है आपने अब तक प्याज के रस से बालों को होने वाले फायदों के बारे में जाना होगा, पढ़ा होगा या सुना होगा आज हम आपके लिए प्याज के रस से त्वचा को होने वाले फायदों के बारे में बता रहे हैं दोस्तों दाग धबों को दूर करे कलिफोर्निया की एक डर्मोटोलाजिस्ट बोर्ड के अनुसार चेहरे पर पड़े काले धबों को दूर करने के लिए निम्बू और प्याज को मिलाकर चेहरे पर लगाएं हलांके इनकी प्रकृति एसीडिक होती है लेकिन जब इन दोनों को मिलाया जाता है तब यह सोफ्ट हो जाते हैं इसलिए इन दोनों का रस निकाल कर चेहरे की रंजकता और काले धबों को दूर कीजिए इसके अनुसार एक चोथाई चम्मच प्याज और उतना ही निम्बू का रस मिलाकर चेहरे पर लगाएं और फिर दस से पंद्रह मिनट बाद चेहरे को धोने से धब्बे दूर हो जाते हैं दोस्तों काले वो गहरे दाग हाटाएं आप चाहें तो दही में प्याज का रस मिला लें या केवल प्याज का रस निकाल लें इसमें रूई की बनी गेंद को भिंगो कर गहरे रंग के दाग पर लगाएं और पाँच मिनट के बाद गुनगुने पानी से धोएं सभी काले गहरे दागों को हटाने के ये घरे लूप चार ह gels दोस्तों इंटी एंजिंग गुण प्याज में सलफर और विटामिन होते हैं दोस्तों और लहसुन एलिकेन में इंटी फंगल और एंटी एजिंग गुण होते हैं प्याज और लहसुन का रस बराबर मात्रा में लेकर उसमें सिर्का मिलाएं इसे चेहरे पर लगाएं और 20 मिनट बाद चेहरा ठंड़े पानी से दो दें प्याज के रस में इंटी बैक्टिरियल गुन होते हैं दोस्तों जो फायदा करता है आपके चेहरे को सुजन व लालिमा को करें कम अलिव ओयल में प्याज का रस दो चमच मिला लें अभी से अपने चेहरे पर लगाएं और 15-20 मिनट तक छोड़ दें उसके बाद पानी से अच्छे से साफ कर लें आपको लाब मिलेगा यह सुजन व लालिमा को कम करती है और निशान में कोलेजन क का निर्माण होने से रोकती है इससे निशान कम दिखाई देते हैं यह समानियत एक जेल स्वरूप में पाया जाता है जो आप निशान पर घिस सकते हैं यह प्रक्रिया लंबी है और आपको अच्छे परिणाम दिखने में कुछ लंबा समय लग सकता है दोस्तों अंचाहे बाल वह मस्से हटाएं ताजा तुलसी के पत्य और प्याज की पारदर्शी झिल्ली का पिष्ट अतिरिक्त बाल के शेतरों पर लगाने से एक महिने में ऐसर होगा लाल प्याज को बारिक काटें और नमक मिला कर इसका पिष्ट तैयार करें इसे मस्से वाली तवछा पर हमसे अपनी सुंदर्ता को निखार सकते हैं तो अगली बार हम आप सभी से जुड़ेंगे दोस्तों कुछ एक और महत्तो पूर्ण जानकारियों को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों